नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों Audio Storytelling Project India इस कार्यक्रम में मैं प्रेरना आप सभी प्यारे दोस्तों का तहे दिल से सागत करती हूँ तो मेरे प्यारे दोस्तों आज मैं आपके लिए एक सुन्दर कहानी लेकर आई हूँ हमारी आज की कहानी का नाम है उपकार का बदला एक बार एक चीटी पानी पीते समय नदी में गिर गई वो चिल्लाने लगी बच्चाओ बच्चाओ नदी के तट पर एक पेड़ पर बैठे कबुतर को उस पर दया आगई और उसने एक पत्ता तोड़कर पानी में चीटी के पास सेख दिया चीटी जट से पत्ते पर बैठकर बाहर निकलाई बाहर आकर उसने कबुतर को धन्यवाद दिया और वादा किया कि एक दिन वो इस भलाई का बदला जरूर चुकाएगी कुछ दिनों बाद चीटी ने देखा कि शिकारी द्वारा फैलाए गए जाल में कबुतर फस गया है उसने तुरं शिकारी के पैर पर डंक मारा और शिकारी के हाथ से जाल छूट गया उसे दर्ध होने लगा और मौका पाकर कबुतर जाल से निकल कर उड़ गया तो दोस्तों समझ गये न आप हमें दूसरों द्वारा किये गए उपकार को कभी नहीं भूलना चाहिए आपको ए कहानी कैसी लगी मुझे जरूर बताना हम सभी प्यारे दोस्तों को एक साथ जोडने के लिए मैं आरती नाएक चेंज में कर इनकी बहुत ही आभारी हूँ धन्यवाद